नमस्कार के आपटल टीवी का खास शोर राहूल का अगने पर देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ हूजा राहूल गांदी इन दिनों गोल्डन टेंपल में सबजी काटते जूटे बरतन दोते लंगर बाट कर सेवा भाव करने में जूटे हैं पर उनके लिए एक बुरी खबर सामने आई है ये खबर राहूल गांदी की मुश्किले बढ़ाने वाला है दरसल भारत जूडो यात्रा के दोरान राहूल गांदी ने वीर सावरकर पर टिपनी की थी स्टिपनी के खिलाफदार याचिका को लखनो जुला जज अश्वनी कुमार तिरपाठी की कोट में सुनवाई के लिए स्विकार कर लिया है राहुल गांदी को नोटिस भी जारी कर दिया गया है और कोट ने याचिका पर सुनवाई के लिए एक नॉमबर की तारीक भी तै कर दी है तो कैसे राहुल गांदी की मुसीबत बढ़ गई है आज इसी पे चर्चा करेंगे मेरे साथ स्टूड़ी में मौझूद हैं कि आपतल टीवी के एक्सक्यूटिव एडिटर राजीब जी राजीब जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका धन्यवाई यह कौन सी नई मुसीबत राहुल गांदी की गले पड़ गई है क्या कुछ है यह पूरा मामला यह सावरकर के खिलाफ जो इन्होंने बोला था इसके खिलाफ यह मामला दरज हुआ है आप राधि की आची का है और यह लक्नोग के कोट में सिर्फ यह सेसं कोट में नहीं चल रहा और इससे ट्रांसफर कर दिया गया है जो मामला भारत जोड़ो यातरा का है और उसके बाद जो महराष्ट में अकॉला में इन्हों ने प्रेस कॉंट्ट करके वीर सावरकर का अपमान किया था उसका है अब ये मामला ऐसा जुड़ा हुआ है कि भारत जुड़ो यात्रा हो या अलग-अलग मंच पर राहुल गांधी ने वीर सावरकर के उपर कई आरोप लगा है। सारे लोगों ने आंदोलन किया था कि इसकी स्तक होने चाहिए स्वतंत का पहला अंदोलन। उन्हें अंडमा जेल में भेजा गया था। इसा नहीं है कि अंग्रेजों ने उनके खिलाफ जो मामले दर्ज किये थे वो कोई उनका नीजी था वो देश प्रेम का था और यही मामला अब लखनों के कोट में पहुंचा है ये दो तरह के मामले हैं वीर सावरकर को लेकर एक महारास्त के कोट में जो चल रहा है उसमें वी जा रहा है इसलिए मानहानी का मामला है कि देश में तो वह बोल ही रहे थे राहुल गांदी विदेश में जाकर भी उन्होंने क्या कहा किवीर सावरकर के लिखत लिक्न स्वारे को उन्हों कि तीलोग की में और ये तुक्षी का रह नोग पीट रहे हैं यह मुझा लोग रहे हैं यहांतै प्रेश में घरना पैदा करने का इसलिए लखनाओ के कोट ने सेशन कोट पहले जब एसी जी एम के पास ये गए थे तो उस समय पहली बार में तो उसे रिजेक्ट कर दिया गया कि ये मामला नहीं बनता है फिर से रिवीव पेटिसन दिया कि ये मामला सामान नहीं है राहुल सांधी ने क्या बोला भारत जोड़ो यात्रा के समय वीर सावरकर के खिलाफ जो बाते की वो तो उनका पॉलिटिकल मामला था लेकिन अकोला में उन्होंने एक प्रेस कॉंफरेंस की और प्रेस कॉंफरेंस में उस व्यक्ति के उपर आरोप लगाया जो अभी जीवित नहीं कि वो अंग्रेजी सरकार से पेंशन लेते थे अब ये दोनों जो मामला है एक सोतंतरता सेनानी के उपर इस तरह के आरोप देश में घिरना पैदा करने वाला है क्योंकि नफरत का महौल पैदा हो रहा है ऐसा आप नहीं कह सकते कि वीर सावरकर के समर्थक नहीं है बहुत सा कुत्व की वीचारधारा का परचार कर रहे थे वो देश के लिए समर्पित नहीं थे वो देश प्रेमी नहीं हो सकते इस आधार पर अगर ये लोग जो बार बार संग के खिलाब बात करते हैं और वीर सावरकर के खिलाब बात करते हैं कभी एक बार इनकी आवकात है तो बा अबसाहेब अंबेडकर जो इतने दिनों तक संघर्ष करते रहे दलित उद्धार की बात करते रहे उन्होंने संविधान के प्रारूप समीति के अध्यक्ष रहे संविधान निर्माता उनको कहा जाता है लेकिन सोतंतरता आंदोलन में उनकी भूमिका हमेशा संदिग्द रही वो चाहते ही नहीं थे वो अंग्रेजियों के साथ बात चित करते थे उनका कहना था मानना था कि अगर बृटेश सरकार यहां से चली गए बृटेन से आजादी मिल गई तो यहां पर जो जमिनदार वर के लोग हैं जो ब्रहामन हैं यह समाज पर और रास्ट पर कबजा करे था, support नहीं किया था, क्या राहुल गांदी की या फिर कॉंग्रेस या विपक्ष के किसी नेता की अवकात है कि वो इस आधार पर बाबा सहाब अमेटकर के बारे में कह दें कि इन्हों ने तो देश के साथ गद्दारी की है लेकिन ये वीर सावरकर के बारे में कहेंगे ये RSS के बारे में कहेंगे कि इन लोगों ने देश के आजादी के अंदोलन में कोई भूमिका नहीं निवाई जब कि सबसे बड़ी भूमिका निवा कि इससे बहतरीन समाजिक सेवा वाला कोई संगठन नहीं है जो भुकंप के समय बार के समय लोगों को पिडितों की सहायता करता है बीना कोई स्वार्थ के लेकिन ये अगर ऐसी बात कर रहे हैं तो यानि कि ये हेट स्पीच का मामला है नफरत फैलाने वाला है एक तरफ सुप नफरत ट्रहnięं है उसको एक ही स्तर पर देखा जाए उसको ऐसा नदेखा जाए कि ये उस मामले में है तो उसको सजा नहीं मिले दूसरे मामले में दूतरे की सजा मिलेगी और यही लखनों के कोट की नोटिस है और मामला MP MLA कोट में पहुंचा है मतलब दो तरफा कारवाई MP MLA कोट जिसने आजम खान की सदस्ता खत्म की जिसने हेट स्पीच में भारतिय जनता पाटी के एक विधायक की सदस्ता खत्म की जो दंगा के आरोपी माने जा रहे थे जिसने आजम खान के बेटे की सदस्ता खत्म की अब राहुल गांधी उसी MP MLA कोट में जा रहे हैं और MP MLA कोट का गठन क्यों किया गया इसलिए किया गया क्योंकि राजनिती में भरस्ता चार है हेट स्पीच का मामला जो आता है नफरत पैदा करने वाले लोग हैं देश द्रोहिक गतिविदियों वाले भी लोग हैं अब जो सामान अदालते होती हैं चाहे आप सेसन कोट की ही बात करें या उससे भी नीचे मजिस्टेट कोट की राहुल गांधी की जो मानहानी मुकदमे मोदी सबने मामले में चल रहा है या फिर सावरकर मामले में चल रहा है या फिर दूसरे और आठ्रे दस मानहानी के मामले चल रहे हैं एक मामला तो अमिश शाह का भी है जिसमें उन्होंने क्या कह दिया था अमिश शाह के बारे में कहा हत्यारा है जो भारतिय जन्ता पार्टी का अध्यक्ष बना हुआ है तो उसी तरीके से कई मामले चल रहे हैं लेकिन सारे मामले जनरल कोट में हैं तो सालों से ये खिशता चल जा रहा है दो महिना में तीन महिना में सुनवाई होगी उसके बाद अगले तारीक पर तारीक पड़ेंगे ये तो पहली बार मजिस्टेट कोट ने मोदी सरने मामले में राहुल गांदी को इतनी जल्दी सजा दी फिर भी तीन चार साल लगी गया लेकिन MPA में ले कोट जो है वो स्पीडी ट्राइल करती है यानि कि यहां मामला जल्दी से निप्टाया जाएगा किसी सांसद विधायक का और उसी में राहुल गांदी अभी फश्ट पूरा हेट स्पीच का मामला है मुसीबत बढ़ने वाली है पर राहुल गांदी अकसर कहते हैं कि मैं सावर कर नहीं गांदी हूं माफी नहीं मांगोगा यह मामला किस तरफ से उलचता जा रहा है क्योंकि एक नॉम्बर को सुनवाई होनी है क्या राहुल गांदी इस पूरे मामले में माफी भी मांग ली तो भी वो बचेंगे नहीं ऐसा हो सकता है आप किसी वर्क समुदायक किसी से आपने गलत बाद कहें, उसके खिलाब उसके परतिष्ठा को हानी पहुचाई है, तो आप माफी मांगते हैं, कि तुम्हारी परतिष्ठा को मेरी बातों से हानी पहुची, यानि हनन्न हुआ, तो हम उस बात को वापस लेते हैं, मेरा intention ये नहीं था इसलिए हमें माप कर दो लेकिन जहां criminal प्रोसेजिंग होता जान बूझ कर राहूल गाजी जहां पर मामला आपराधिक है अगर किसी ने किसी की हत्या कर दी तो उसमें माफी माँगने से काम नहीं चलेगा या कोई भी वो regret की कर ले कुबूल भी कर ले तो उसे सजा मिलेगी अब एक अपराधिक मामला है कि आपने एक नफरत पैदा करने वाला बयान दिया जिससे की संभावना इस बात की है कि महराश्ट में दंगा हो जाए हिंदुस्तान में दंगा हो जाए या फिर सावरकर के समर्थक और विरोधियों के बीच दंगा हो जाए जिस व्यक्ति के बारे में आप बोल रहे हो उनके समर्थक हार्ड कूर समर्थक है और उनके बारे में आप क्या बोल रहे हो कि वो अंग्रेजियों के एजेंट थे तो उनके समर्थक तो सड़कों परा सकते है दंगा होगा इसकी जिम्मेदारी किसकी है? तो ये हेट स्पीच का मामला आता है और यहां मामला सिर्फ वीर सावर करका नहीं है कई सैनिकों से भी जुडा हुआ है बिल्कुल ये मामला सिर्फ और सिर्फ सामान ने स्थिति में नहीं देखा जा सकता ये नफरत पैदा करने वाला मामला है तो इसलिए हेटर स्पीच के अंदर आएगा और MP MLA कोट अब स्पीडी ट्राइल इस पर करेगी मतलब नवंबर के लिए तो नोटिस है एक नवंबर को सुनवाई होगी और उसके बाद राहुल गांधी का फसना सुरू होगा और इस मामले में जो सजा होगी इसके लिए ये नहीं है कि minimum maximum punishment दे दिया गया दो साल की मानहानी के मामले में 499 में सिर्फ 2 साल तक की सजा हो सकती है इसमें तो situation पर depend करता है कि उस बयान से क्या क्या संभावनाय बनती है और उसके लिए राहुल गांधी को कितनी सजा मिल सकती है सदस्ता कैसे बचेगी 24 का चुनाब कैसे लड़ेंगे ये कई सवाल अभी कोट इस बात के लिए सुल जाएगा बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए तो एक बार फिर से राहुल गांधी मुसीबत में फस गया है राहुल गांधी के खिलाफ दारियाचिका में आरोप लगाया गया कि राहुल गांधी ने वीड सावरकर के खिलाफ 17 नॉमबर 2022 को अकोला महरास्ट में जान भूच कर टिपनी की थी राहुल गांधी ने देश के समस्त स्वतंत्रता सिनान्यों का भी अपमान किया और इस अपमान की सजा अब राहुल गांधी को भुगत नहीं होगी मामला बढ़ता जा रहा है कोट भी आक्शन में नज़र आ रहा है जो राहुल गांधी के लिए बड़ी मुसीबत पैदा करने वाला है इस पर आप अपनी राए कॉमेंट करके लिखें देख तरिये कैपितल टीवी नमस्कार